नमस्कार, मैं अमित कुमार Bihar Updates के लिए, और आज हमारे साथ जाप की प्रदेश कार्यकारिणी अध्यक्ष सुगन जी बैठी हैं। आइए उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले सुगन जी, आपका स्वागत है Bihar Updates पे। हमको बताइए, बिहार में जाप की स्ट्रेटजी क्या है, कितनी सीटों पे जाप यहाँ पे चुनाव लड़ रहा है?
पहले मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से एक शोक प्रकट करना चाहती हूँ, क्योंकि बिहार ने कई ऐसे लाल खोए हैं जिसका मैं वर्णन नहीं कर सकती हूँ छोटी ज़ुबान से। पर आज एक ऐसे शख्स की मृत्यु हुई है कि उनके लिए बस मैं नमन करती हूँ और ऊपर वाले से प्रार्थना करती हूँ, दुआ करती हूँ कि अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि वो एक दलित और महादलित के ही नेता नहीं थे, वो पूरे हिंदुस्तान कहिए, बिहार कहिए, इसके लाल थे। आज मैं सोच प्रकट के साथ एक चीज़ मांगना चाहती हूँ सरकार के माध्यम से कि वैशाली की आन बान शान, पूरी इंडिया की जान, रामविलास पासवान जी स्वर्गीय, उनके नाम से कोई ऐसा कारनामा कर दे कि जेपी के ओरिजिनल जो सिपाही थे उनकी इज्जत रह जाए। यही मैं कहना चाहती हूँ। और हाँ, आपने कहा कि जाप की क्या तैयारी है चुनाव के प्रति, तो मैं दो तीन बातों को स्पष्ट करना चाहती हूँ कि हम चुनाव दो तीन चीज़ों पर लड़ रहे हैं और लड़ने का भी एक एम है, एक ऑब्जेक्ट है, एक हमारी सोच है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव जी के। कुछ दिन पहले हमारा प्रतिज्ञा पत्र है, आपके माध्यम से मैं बता दूं कि प्रतिज्ञा पत्र में सिंपल दो चार चीज़ों का वर्णन किया गया है। पहला कि हमने कोर्ट से एफिडेविट दिया है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कि आपने पंद्रह साल उन्हें दिया, पंद्रह साल उन्हें दिया, जो भी थे, मैं व्यक्तिगत किसी पे जाना नहीं चाहती हूँ, जिस पार्टी को भी दी है, तो एक बार हम भी डिज़र्व करते हैं कि हमें भी तीन साल आप दें, क्योंकि हम जनता के सर्वेंट हैं। पप्पू यादव जनता के नौकर हैं और उनके जितने सिपाही हैं वो सब पब्लिक के सर्वेंट हैं, ये मान जाइए। और जिस तरह आपने देखा भी होगा, मैं अपनी ज़ुबान से क्या बोलूँ, मैं जदयू में थी, और मैं प्रवक्ता भी थी, मैं महिला प्रकोष्ठ की प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुकी हूँ। लेकिन इनकी आइडिया को, आइडियोलॉजी को देखते हुए मैंने सब कुछ त्याग करके मैंने इनका दामन इसलिए पकड़ा पकड़ा है राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव जी का, क्योंकि यहाँ न पक्ष है न विपक्ष है। यहाँ दो ही चीज़ है कि उनकी बुराई उन्होंने पंद्रह साल नहीं किया, उन्होंने पंद्रह साल नहीं किया, बस एक दूसरे पे दोषारोपण करने का इनका अपना अपना नज़रिया है। पर पप्पू यादव जी को मैंने देखा है, बहुत गौर से देखा। मैं उनकी बहुत पहले से ही फ़ैन हूँ। पहले हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव जी हमारे हमारे आइडियल थे और आज भी हैं और ज़िंदगी भर रहेंगे, क्योंकि हम लोगों ने होश संभाला है तो उन्हीं को देखा है। इसीलिए उसके बाद मैंने पप्पू यादव जी को बहुत अरसे तक नहीं हम लोग फॉलो कर पाए क्योंकि वो जेल में थे। लेकिन जब उनको मैंने धरातल पे देखा, जेल रहते हुए में भी देखा, चाहे वो मरीज़ हो, चाहे गरीब हो, चाहे चिमनी बुखार हो, चाहे आप देख लीजिए कोविड नाइन्टीन जो इतना मतलब सौ साल पे ये एक विपदा आया है पूरी हिंदुस्तान नहीं पूरी वर्ल्ड पे, उसमें देख लीजिए, आप बाढ़ में देख लीजिए, आप किसी की मृत्यु पे देख लीजिए, आप किसी गरीब की शादी में देख लीजिए, वही एक ऐसा बंदा है जो ना कोरोना देखता है, ना वक्त देखता है, ना अपनी फैमिली देखता है, ना बीमारी देखते हैं। वो जनता के बीच में रहते हैं और उनका एक ही अरमान है कि आखिरी व्यक्ति जो होता ना, वो उस तक हम पहुँचे। और उन्होंने साफ बोल दिया जो भी चुनाव लड़ रहा है, ये बता दूं मैं कि जो भी चुनाव लड़ रहा है उन्होंने साफ स्पष्ट बोल दिया है कि चुनाव वही लड़ेगा जो जनता के बीच में काम करता है, जनता का सर्वेंट है, जनता के लिए जीता है, जनता के लिए मरता है, नहीं कि अपनी फैमिली, अपने ऐश आराम को जो आज देखा जा रहा है। और मैं किसी पे टिप्पणी भाई नहीं करना चाहती हूँ, सबका अपना अपना सोच है, लेकिन हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का इतना ही सोच है कि जो जनता तक पहुँचेगा, जो अंतिम व्यक्ति तक पहुँचेगा, वही हमारे पार्टी का सिपाही होगा।
कितने विधानसभा सीटों पे जाप अपने उम्मीदवारों को उतार रही है?
एक चीज़ जान जाए कि हम लोग 243 पे लड़ेंगे विथ जितने भी अलायंस के साथ, और जहाँ जहाँ हमारे अच्छी कैंडिडेट रहेंगे, मैं जनता से भी गुजारिश करूँगी कि जो आपके दिल तक, जो आपके काम में, जो आपके सुख दुख में हुआ है, शामिल, उसे आप जिताएं, चाहे वो कोई दल का हो, कोई भी किसी का हो। लेकिन हमारा बस एक ही नज़रिया है कि जो जनता का सर्वेंट बनेगा वही हमारा विधायक होगा, वही हमारा सीएम होगा, वही हमारा मुस्तकबिल होगा। क्योंकि पाँच साल अब हम लोग नहीं बिगाड़ना चाहते हैं। आप देख लीजिए ना, जीडीपी कहाँ से कहाँ आ गया। आप जाएं, खाली निकल जाएं थोड़ा दूर, दो किलोमीटर, हर जगह लिखा T O L E T, दुकानें खाली, मकान खाली, ऑफिस खाली, स्कूल खाली। क्या है उसके लिए? कोरोना है बस, बाकी तो कोरोना नेता के लिए बना ही नहीं है, चुनाव के लिए बना ही नहीं है। इसलिए मैं स्पष्ट करना चाहती हूँ, जनता से गुजारिश करना चाहती हूँ, आपके टीवी, आपके चैनल के माध्यम से प्लीज़ अपने आप को आप देखें। आप मालिक हैं, जनता मालिक है, जनता ही चुन के लाती है। ये पाँच सौ रुपया में कुछ लोग बिक जाते हैं, कुछ दारू में, कुछ तारी में बिक जाते हैं। गुजारिश करना चाहते हैं मैं जनता से कि अपना मुस्तकबिल नहीं तो बाल बच्चों की मुस्तकबिल आप संभालें, और नहीं तो जो हाल है अभी बिहार का, आप तो बिहार को बचाना छोड़ दिए ना, अपने आप को ही नहीं बचा पाएंगे।
तो ये हमारे साथ जाप की प्रदेश कार्यकारिणी अध्यक्ष सुगन जी थी, जिनसे हमने अभी बातचीत की, जो अभी अपने पार्टी के एजेंडे और बिहार में क्या विकास है उसके बारे में बता रही थी। मैं अमित कुमार, Bihar Updates के लिए।